हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम। Welcome है आपके अपने चैनल adeefacreation पे। तो गाइस एक बार फिर से हाजिर हूँ मैं कुर्तियों का कलेक्शन लेकर के। तो गाइस आज का जो मेरा कुर्तियों का कलेक्शन है वो मेरा खुद का बनाया हुआ है, तो वही आज मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ। तो गाइस इसमें कौन सी फैब्रिक यूज़ हुई है और कौन सा स्टोन यूज़ किया गया है, तो ये ये कुर्तियाँ कैसे बनी हुई, ये सारा कुछ मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो को। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये जो मैंने कपड़ा लिया था ऑलरेडी इसमें वर्क हुआ था एम्ब्रॉयडरी और जरी का। तो मैंने कुछ भी इसमें ज़्यादा डेकोरेशन नहीं किया है, सिर्फ यहाँ पे मैंने शो बटन बना करके स्लीव्स में और बैक पे लगा दिया है। तो चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ। सबसे पहले मैं बात करती हूँ इसके वर्क का। तो इसमें मोतियों का और जरी का इसमें वर्क हुआ है और इसमें कुछ कलाबुत्तों का भी यूज़ किया गया है। और इसमें क्या किया, पूरे कुर्तियों में छोटा छोटा स्टोन लगा दिया गया है। आप ये जो देख रहे हैं ये मैंने शलवार का कपड़ा बॉटम पे लगा दिया है और मैंने यही कपड़ा शलवार का बैक पे भी लगाया है नेक डिज़ाइन बना करके। और इसमें जैसे मैंने स्लीव्स पे शो बटन बना करके लगाई है, वैसे यहाँ पे भी शो बटन बना करके लगा दिया। अगर आप शो बटन का ट्यूटोरियल चाहते हैं वो भी आपको मिल जाएगा। तो गाइज़ आप देख सकते हैं बैक पे भी मैंने शलवार का कपड़ा लगाया है बॉटम पे, ऐसे ही स्लीव से भी मैंने लगाया है। तो ये जो मेरी फर्स्ट कुर्ती आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्रीटी है। इसमें पंजाबी शलवार है और इसमें प्लस दुपट्टा भी इसी कलर कॉम्बिनेशन में दिया गया है। तो चलिए अब मैं क्या करती हूँ, अपने दूसरे कुर्ती की बात करती हूँ। उसमें भी बहुत ही ज़्यादा मैंने अलग अलग इसमें सारा कुछ कपड़ा लेकर के बनाया हुआ है। तो ये मैंने मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसमें कौन कौन सा फैब्रिक लगा हुआ है। सबसे पहले मैं अपने मेन फैब्रिक की बात करें तो यहाँ पे ऑरेंज कॉटन कलर का ये फैब्रिक मैंने लिया है दो मीटर का। और ये मैंने क्या किया है, इसमें अलग से जरी नेट लिया हुआ है जो आप देख रहे हैं चोली के लिए। और यहाँ पे मैंने पैच लिया है और पैच में क्या किया मैंने, ये जो आप तीन ब्रोच देख रहे हैं स्टोन का, ये मैंने अलग से लेकर के पैच पे लगा दिया। जो मेरा पैच है सिर्फ वन थर्टी का है, बहुत ज़्यादा कॉस्ट इसकी नहीं है। और मैंने क्या किया, इसमें कुछ लेसेस का यूज़ किया है। लेस मैंने कई जगह यूज़ किया है, मैं आपको दिखाती हूँ। तो पहले मैं आपको दिखा दूँ, ये जरी नेट है। जरी नेट मेरा हाफ मीटर है और मैंने हाफ मीटर लेना है। इसका मैंने लिया था एट्टी का हाफ मीटर लिया हुआ था। और ये पैच भी मैंने वन थर्टी का लिया है। इसके बाद मैंने इस पर ब्रोच लगा दिया ताकि इसका लुक दिखने में काफ़ी अच्छा लगे और बहुत ज़्यादा इस कपड़े की कॉस्ट नहीं लगी। और मैंने क्या किया है, लेस का यूज़ किया है। जो नीचे बॉटम पे लेस लगी हुई है उसी को कट करके मैंने कराची लगा दिया। कराची का बहुत ज़्यादा लुक उस टाइम पे आ रहा था तो इसलिए मैंने कराची का यूज़ किया है। और साइड पे आप देख सकते हैं नीचे जो बॉटम पे लेस लगी है उसी को कट करके मैंने लगा दिया है। और मैंने क्या किया, बैक पे नेक बना करके आप जो फ्रंट पे जरी नेट देख रहे थे उसी को कट करके मैंने यहाँ पे बैक पे लगा दिया है। कुछ डिज़ाइन दे दी है उसकी लुक की।
तो आप भी ऐसा कुछ कर सकते हो अगर आपके पास ऐसे इस तरीके की नेट या जरी या कुछ भी हो। और मैंने क्या किया, स्लीव्स पे भी मैंने आउटर एरिया पे लेस का यूज़ किया है। जो मैंने साइड पे कराची के लिए किया था वही मैंने यहाँ पे भी किया है दोनों स्लीव्स पे। और जो हमारी स्लीव्स है वो फुल बनी हुई है और मैंने इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं किया। और मैंने क्या किया, बॉटम पे डबल लेयर लेस की लगा दी है ताकि इस लुक दिखने में प्रीटी लगे। तो हमारी ये जो सेकंड कुर्ती है बन के रेडी हो गई है, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। और मैं अपने दूसरे कुर्ती की बात करूं तो इसको भी मैंने अलग अलग फैब्रिक लिया है। इसमें कुछ स्टोन का वर्क हुआ है, सिल्क जरी का यूज़ किया गया है, ग्रीन स्टोन का यूज़ किया है। तो चलिए हम स्टार्ट कर देते हैं, आपको बता देते हैं इसमें कौन कौन सा फैब्रिक लगा हुआ है। तो आप जो ऑरेंज कलर का देख रहे हैं ये ऑरेंज नेट है और जो इसमें अंदर अस्तर लगा हुआ है वो कॉटन फैब्रिक में है। मैं प्योर कॉटन का यूज़ करती हूँ ताकि वो पहनने में भी कंफर्टेबल हो। तो नेक से स्टार्ट करते हैं हम। नेक पे पहले मैं आपको बता दूं, जो नेक के डिज़ाइन है वो जरी सिल्क पे मैंने बनाई है और क्या किया इसमें स्टोन का यूज़ किया है, वाइट स्टोन का। और then मैंने आउटर एरिया पे मैंने ग्रीन कलर का स्टोन लगा दिया ताकि दिखने में इसका लुक अच्छा है। Then मैं आपको बात करूं तो यहाँ पे मैंने पाइपिंग लगाई है गोल्डन जरी की, जो मैंने ऊपर नेक पे लगाया है वही मैंने फ्रंट एरिया पे लगा दिया है, पाइपिंग लगाया है। पाइपिंग लगाने के बाद नीचे आ, हल्का ही ओपन किया है फ्रंट स्लिट, बहुत ज़्यादा ओपन नहीं किया है। Then मैंने यहाँ पे पैच वर्क कर दिया है स्टोन से, एक एक स्टोन अलग से लगे हुए हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्ट इसकी नहीं पड़ी थी मुझे। और मैंने बहुत टाइम पहले फ़र्स्ट टाइम इसको बनाया था तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। और मैंने क्या किया, बॉटम पे ऐसे सिल्क जरी का यूज़ कर लिया है। मैंने क्या किया, जो मेरा अस्तर लगा हुआ है उसको हाफ नेट छोड़ने के बाद मैंने ये अस्तर लगाया हुआ है। और मैंने इस कुर्ती में बैक पे क्या किया है, बहुत ही सिंपल तरीके से नेक डिज़ाइन पैच वर्क कर दिया है स्टोन से। और छोटा गला, मतलब बहुत ज़्यादा डीप गला मैंने नहीं बनाया है, छोटा ही रखा है। और स्लीव पे भी मैंने यही किया है, पूरे एरिया पे लगा दिया है जरी सिल्क। ये देखिए हमारी ये भी कुर्ती बनके तैयार हो गई है। तो गाइज़ ये मेरी बहुत पुरानी कुर्ती है तो मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। मैं इसका रीयूज़ भी आप सभी को दिखाने वाली हूँ, अगर आप चाहो तो। तो बहुत जल्दी इसका रीयूज़ दिखाऊंगी आप सभी को। तो ये मेरी कुर्ती ये भी बन के तैयार हो गई है, आप देख सकते हैं इसका लुक कुछ इस तरीके से आया है इस कुर्ती का। आप भी ऐसा स्टोन वर्क कर सकते हो घर पे, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता इसमें करने में और अपनी कुर्ती बन के रेडी भी हो जाती है। तो मैं अपनी दूसरी कुर्ती की बात करूँ तो ये मेरा ग्रीन सिल्क पे है ये कपड़ा और अंदर जो फैब्रिक लगा है वो कॉटन का है। तो सबसे पहले मैं आपको कुर्ती दिखा देती हूँ कि किस तरीके की कुर्ती लुक में आई है।
पूरी फ्रंट स्लिट की मैंने बनाई है यहाँ पे कुर्ती। और नीचे जो जरी यूज़ की है मैंने ब्रोकेट, वो गोल्डन कलर का है। ग्रीन और गोल्डन का कॉम्बिनेशन बहुत ही प्रिटी लगता है, इसलिए मैंने गोल्डन का यूज़ किया है। गोल्डन का यूज़ किसी भी कॉम्बिनेशन पे लगा दो तो बहुत ही ज़्यादा प्रिटी लगता है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये पैच मेरा बहुत ज़्यादा कॉस्ट का नहीं है, टू हंड्रेड का कॉस्ट है। इसमें गोल्डन मोतियों का वर्क किया गया है और मिरर लगा हुआ है इसमें। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं है। और फ्रंट स्लिट मैंने ओपन किया है, ये देखिए फ्रंट स्लिट ओपन से यूज़ किया है। जो अंदर मैंने कॉटन कपड़ा यूज़ किया है वो ग्रीन कलर के यूज़ किया है ताकि वो अलग ना दिखे हमारा। और पूरा पाइपिंग लगा के फ्रंट स्लिट ओपन कर दिया है। ये देखिए मैं आपको पूरा दिखा दूँ, पूरा नीचे तक मैंने लगाया हुआ है। और मैंने क्या किया है, यहाँ पे बॉटम पे ये ब्रोकेट लगाया है गोल्डन कलर का। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारा बॉटम पे लग गया है। और अंदर का मैं कपड़ा आपको दिखा दूं, वो ग्रीन कलर का कॉटन का है। ये देखिए ग्रीन कॉटन या फिर फैब्रिक कोई भी लगाए अंदर अस्तर के लिए, वो कॉटन पे लगाएं तो ज़्यादा बेटर होता है क्योंकि कंफर्टेबल रहता है पहनने पे। बैक पे भी मैंने यही किया है, बॉटम पे ब्रोकेट लगा दिया है गोल्डन कलर का। और बैक पे मैंने कुछ भी बहुत ज़्यादा नहीं किया, सिंपल है। और स्लीव से भी मैंने ऐसे ही लेसेस डबल लेयर में लगा दी है गोल्डन कलर की। मैं आपको क्लोज करके दिखाती हूँ, ये देखिए। और दोनों स्लीव से मैंने यही यूज़ किया। और स्लीव्स मेरी पूरी फुल लेंथ की है, ये देखिए। तो ये मेरी कुर्ती ये वाली भी बन के रेडी हो गई है। आपको इसमें से कोई भी कुर्ती पसंद आती है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या तो खुद बना सकते हो या फिर दे सकते हो टेलर को बनाने के लिए। तो then मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, यहाँ पे मैंने कुछ भी फैब्रिक बाहर से नहीं लिया, सिर्फ मैंने यहाँ पे जो मेन फैब्रिक है मेरा वो मैंने फैब्रिक लिया हुआ है, वो मेरा है जॉर्जेट सिल्क पे फैब्रिक मेन जो लिया हुआ है। और ये सारा कुछ मेरे घर पे ही रखा हुआ था तो मैंने यूज़ कर लिया है। तो मैं आपको सबसे पहले दिखा देती हूँ। और मैं इसमें से मैंने ये पैच भी लिया है, पैच मेरा हंड्रेड का था और बाकी सब घर पे ही था। तो ये जो फ्लावर नेट है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये जो नेक पे मैंने कॉलर बनाया है वो नीचे आप ब्रोकेट जो मैंने पहले कपड़े में दिखाया था उसी से बचा हुआ था, तो मैंने यहाँ पे कॉलर पे लगा दिया हुआ है। और मेरा ये हाफ मीटर ये फ्लावर नेट बचा हुआ था, तो फ्लावर नेट मैंने चोली के लिए लगा दिया है। और इसमें जो आप लेसेस दिख रहे हैं, ये लेसेस भी मेरे पास रखी हुई थी तो ये मैंने फ्रंट पे लगा दिया ताकि ये लुक अलग से आए, दिखने में अच्छा लगे। और आप देख रहे हैं अच्छा भी लग रहा है। और ये मैंने पैच वर्क बीच में लगा दिया है। और इस पे हमारा प्लाजो है घेर वाला, तो प्लाजो इस पे पहन सकते हैं, नहीं प्लाजो पैंट पहन सकते हैं। आपको इस पे जो बेटर लगे वो आप ऐसे बना के पहन सकते हो। साइड में मैंने यहाँ पे लगा दिया है लेसेस गोल्डन कलर की, और बॉटम पे मैंने जो आप देखा था ब्रोकेट का बचा हुआ था, मैंने वही गोल्डन कलर का यहाँ पे भी यूज़ कर लिया है। तो देखिए बाहर से बहुत ज़्यादा कुछ कॉस्ट मेरी नहीं लगी है, घर पे ही आप बना सकते हो ऐसे कुर्तियाँ। और ये देखिए बैक पे बिल्कुल मेरा सिंपल है, बस फ्लावर नेट बचा हुआ था तो मैंने चोली के लिए बैक पे भी लगा दिया है। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमारी ये भी कुर्ती बनके रेडी हुई है। आप समझ सकते हो कि इसमें कितनी कॉस्ट लगी हुई होगी, आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ये देखिए मैंने सारी मेरी स्लीव्स जो भी देखेंगे फुल होगी, और ये आप जो मैं फ्रंट पे फ्लावर नेट था वही मैंने स्लीव्स पे भी लगा दिया है। ये देखिए दोनों साइड स्लीव्स से मैंने फ्लावर नेट लगाया हुआ है ताकि कॉम्बिनेशन जो हमारा हो बिल्कुल भी अलग ना लगे, ऐसा कॉम्बिनेशन करना चाहिए किसी भी कपड़े में। फिर देखिए हमारी कुर्ती बनके रेडी भी हो गई, ज़्यादा कॉस्ट भी मेरी नहीं लगी। मैं आपको पूरा दिखा देती हूँ। चलिए मैं बात करती हूँ अपनी दूसरी कुर्ती की। ये तो मेरा मेन फैब्रिक मैंने लिया हुआ था, बाकी वेलवेट और पैच मेरे पास रखा हुआ था तो मैंने इस पे यूज़ कर लिया है। वेलवेट मेरा हाफ मीटर था तो मैंने सिर्फ चोली पे यूज़ किया है, और लेसेस में वगैरह मैंने ले लिया था और लेसेस लगा दिया। यहाँ पे थ्री लेयर की लेस लगाई है। मैं पूरे पहले पूरी कुर्ती आपको दिखा देती हूँ, फिर उसके बाद मैं इसके फैब्रिक की बात करती हूँ कि क्या चीज़ मैंने क्या कहाँ पे लगाया हुआ है। तो आप देख सकते हैं ये मेरा वेलवेट का कपड़ा है जो कि मैंने चोली पे लगाया है, और यहाँ पे मैंने पैच वर्क कर दिया है। पैच वर्क आप देख रहे हैं कि अलग-अलग ये फ्लावर बचे हुए थे तो अलग-अलग फ्लावर को मैंने एक में ऐड करके उसके बाद इसको लगा दिया है। Then मैंने जो अंदर फैब्रिक यूज़ किया है वो वाइट कॉटन का है, आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए मैंने पैच वर्क इसमें दिख रहा है आपको, अलग-अलग था ये पैच वर्क, और मैंने अलग-अलग को एक साथ पैच बना करके लगा दिया। और साइड में मैंने लेसेस लगाई है। Then मैंने क्या किया, थ्री लेयर में लेस यहाँ पे बॉटम पे लगा दी है। वाइट और ब्लू का कॉम्बिनेशन भी बहुत ही अच्छा लगता है। जो इसका मेरा प्लाजो पैंट है वो वेलवेट का ही है, तो मैंने वेलवेट का बनाया है। और इसी गोल्डन जो आप देख रहे हैं वाइट कलर का नेट वो मैंने लगाया हुआ है। तो मैं आपको अंदर का अपना फैब्रिक दिखा देती हूँ। कॉटन, ये देखिए वाइट कलर का कॉटन है, बिल्कुल अलग नहीं दिखता। आप ऐसे ही फैब्रिक लगाओ जो बिल्कुल आपके नेट या फिर कपड़े से अलग ना लगे, सेम दिखे। ये देखिए लेसेस वगैरह मैंने साइड में लगा दी है, और कराची का लुक तो बहुत ही ज़्यादा आ रहा था तो इसे मैंने साइड में पूरी लेसेस लगा दी है। स्लीव्स पे आप देख सकते हैं मैंने लेस का यूज़ किया है। आप भी डबल लेयर या ट्रिपल लेयर आपको जैसे पसंद आए वैसे आप यूज़ कर सकते हो। तो मैंने सिर्फ सिंगल एक ही लेयर लेस लगाई है अपने स्लीव्स पे।
और ये देखिए हमारी लीफ की पूरी नेट है, बहुत ही प्रिटी लगती है। तो गाइज़ ये सारे जो मैं आपको कपड़े दिखा रही हूँ ये मैंने बहुत टाइम पहले बनाया था। और आप देख सकते हैं यहाँ पे दो लेयर बाकी थी मेरी लेस की, तो मैंने बैक पे लगा दिया है। और बैक पे भी मैंने चोली के लिए वेलवेट यूज़ किया है और बैक पे मैंने बॉटम पे सिर्फ एक लेयर लेस लगाई हुई है। ये देखिए, तो ये मेरा बनके ये भी कुर्ती रेडी हो गया है। तो गाइस कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें कोई कपड़े बहुत ज़्यादा पसंद होते हैं, बट हम लोग एक कपड़े बहुत बार नहीं पहन पाते हैं, इस वजह से वो कपड़े हमारे रखे रह जाते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं अपने दूसरे कुर्ती के। ये सारा कुछ मैंने अपने से डिज़ाइन किया है, आप देख सकते हो। तो सबसे पहले मैं बात कर रही हूँ, ये लेस मेरे पास रखी हुई थी, वेलवेट तो आप देख ही रहे थे, मैंने प्लाजो पैंट के लिए लिया था तो मेरे पास बच गए थे, तो उसी के लिए मैंने इस फैब्रिक पे बनाया है। तो पहले मैं आपको पूरी कुर्ती दिखा देती हूँ, फिर अपने एक एक डिज़ाइन के बारे में बताती हूँ कि मैंने कैसे बनाया है। तो आप देख लीजिए पूरी कुर्ती मैं आपको दिखा रही हूँ। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ, जो ये मेरी लेस थी ये मेरे पास मेरी एक कुर्ती में लगी हुई थी और वो बहुत अलग से लग रही थी, तो इसलिए मैंने उसको निकाल के अपने इस कपड़े में लगा लिया। तो सिर्फ हाफ मीटर की ये लेस थी, तो मैंने सिर्फ फ्रंट नेक पे और नीचे बॉटम पे ही लगाया है। और उसके बाद मैंने वाइट नेट का यूज़ किया है और वाइट मोतियों का यूज़ किया है, आप देख सकते हैं नेक पे। और मैंने क्या किया है, वेलवेट का कटिंग किया नेक के लिए और उसके बाद इस पे लगा दिया। तो सबसे पहले आप देख रहे हैं जो इसमें स्टार फ्लावर दिख रहा हुआ है उसकी कटिंग मैंने वेलवेट पे की। वेलवेट पे करने के बाद मैंने वेलवेट के नीचे नेट का यूज़ किया जो अंदर आप देख रहे हैं। फिर उसके बाद इस पे अपने मेन फैब्रिक रियॉन पे जो मैंने कुर्ती बनाई है उस पे लगाया। लगाने के बाद अब उस पे स्टोन का वर्क मैं कर रही थी। ये देखिए आप देख सकते हैं जो अलग से ब्रोच लगा हुआ है वो अलग है, बाकी बाकी सारे स्टोन मैंने एक एक करके इसमें सारे कटिंग पे लगाया हुआ है। आप देख सकते हैं जो थोड़े बड़े भी यहाँ पे स्टोन है और जो मेन साइज़ का है जो मैंने फ्लावर पे लगाया हुआ है वो अलग स्टोन है वाइट कलर का। और मैंने क्या किया है, जो वेलवेट की मैंने नेक की डिज़ाइन दी है वो उसके आउटर एरिया पे भी मैंने ये लेसेस लगाई है पूरी स्टोन की। तो आपको मैं दिखाती हूँ, ये देखिए ये ब्रोच मैंने अलग से लिया है, ब्रोच के पास मैंने अलग अलग स्टोन लगा दिया है और ये मेरा वाइट स्टोन अलग से है, मैंने एक एक स्टोन अलग से जॉइन किया हुआ है।
और रियॉन पे कपड़ा, रियॉन पे एक चीज़ खासियत होती है कि हमारी फिटिंग जो होती है वो बहुत ही अच्छी आती है। ये मैं कपड़ा आपको दिखा रही हूँ, रियॉन पे है मेरा। और मैं अब बात करती हूँ अपने बॉटम की, तो बॉटम पे भी मैंने वही किया है, लेस का यूज़ किया है हाफ मीटर जो था। और उसके बाद मैंने वेलवेट पे कटिंग किया, कटिंग करने के बाद नेक को कट किया और फिर उसके बाद ज्वाइन कर दिया बॉटम पे। और मैंने जो कटिंग किया फ्लावर के लिए, उस पर भी मैंने जैसे ऊपर स्टोन का वर्क किया वैसे यहाँ पे भी स्टोन का वर्क कर दिया है। और मैंने जो आउटर एरिया पे थे वहाँ पे भी स्टोन की लेस लगा करके पूरा ज्वाइन कर दिया है। हम आउटर एरिया पे इस वजह से लेस लगा दिया क्योंकि स्टोन अगर ना लगाते तो यहाँ पे हमारा फिनिशिंग बिल्कुल भी ना दिखता, और कोई भी कपड़े में फिनिशिंग ना हो तब तक हमारी कुर्ती या कपड़े बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं। तो ये देखिए मैं आपको क्लोज़ करके दिखा रही हूँ। ये देखिए जो हमारे आगे फ्रंट का है वो बन गया है। अब मैं बात करती हूँ अपने स्लीव्स की, तो आप स्लीव्स देख सकते हैं फुल है और इसमें मैंने वेलवेट और स्टोन का यूज़ किया है। तो आप मेरे स्लीव्स पे बिल्कुल ध्यान ना दें क्योंकि मैंने अभी अभी इसको आयरन किया और मैंने दोनों साइड की स्लीव्स जला दी। तो ये देखिए इस साइड की भी वैसे ही मेरे से जल गई और इस साइड की भी मेरे से जल गई है। तो स्लीव्स पूरी फुल है, आप भी डबल लेयर या ट्रिपल लेयर बना सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इस जले हुए स्लीव्स को इग्नोर मारो और आगे बढ़ते हैं अपनी कुर्तियों की तरफ। तो ये देखिए हमारी फ्रंट की मैंने बता दिया आपको इसमें कौन कौन सा फैब्रिक और कौन सा स्टोन मैंने लगाया हुआ है। अब हम बात करते हैं अपने बैक की। तो बैक पे भी मैंने थोड़ा नेक के डिज़ाइन दे दिया क्योंकि हमारा पूरा आ, राउंड पे नेक है, तो मैंने राउंड पे नेक के करने के लिए इसलिए ऊपर से भी वेलवेट का यूज़ किया है, स्टोन भी यूज़ किया है। और क्या किया है मैंने स्टार लुक में बैक पे दे दिया है, जैसे मैंने फ्रंट पे लगाया है वैसे मैंने यहाँ पे बैक पे भी स्टार का लुक दे करके पूरा स्टोन का वर्क कर दिया है। तो मैं आपको क्लोज़ करके दिखाती हूँ सारा कुछ कि इसमें कैसा लुक आया है। और इसमें मेरा हुक बटन वाला पूरा शो दिया हुआ है ताकि पहनने पे मेरा फिटिंग नेक की अच्छी आए। तो ये देखिए। तो गाइज़ इसमें से आपको कोई भी कुर्ती पसंद आती है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, या तो खुद बना सकते हो या फिर दे सकते हो बनाने बनने के लिए टेलर से। तो वैसे तो लॉकडाउन का टाइम है तो आप खुद ही बनाओ तो ज़्यादा बेटर है। वैसे ही मैंने नीचे बॉटम पे भी बैक पे भी कर दिया है ताकि दो कॉम्बिनेशन सबसे बड़ी चीज़ होती है। कॉम्बिनेशन आप ऐसा करो ताकि कुर्ती पहनने में भी अच्छी लगे और अपने को भी अच्छी लगे और दूसरों को भी अच्छी लगे। तो ये हमारा बैक का हो गया है।
ये भी हमारी कुर्ती बन के रेडी हो गई है। जो हमारा ये फैब्रिक है रियॉन का, वो मैंने दो मीटर लिया था और बाकी सारा कुछ मेरे घर पे था तो मैंने यूज़ कर लिया। इसमें भी कोई भी कॉस्ट नहीं ली गई और कुर्ती भी बन के रेडी हो गई। अब हम बात करते हैं अपने गाउन की। तो गाउन में मैंने सारा कुछ बाहर से ही लिया है। अगर आप यही गाउन बाहर से लेते हैं तो आपको ज़्यादा कॉस्ट की पड़ती है। आप घर पे खुद से मटेरियल लेके बनाते हो तो आपको कॉस्ट बहुत ही कम पड़ती है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये वन शोल्डर का गाउन है और इसमें जो अंदर जरी लगी हुई है वो सिल्क गोल्डन कलर की जरी है। और इसमें मैंने क्या किया है, जो हमारा हाफ नेट जहाँ पे मैंने अंदर कपड़े नहीं लगाए वहाँ से मैंने स्टोन का पूरा नेक पे डिज़ाइन दे दिया है। और मैंने क्या किया है, जो मेरी चोली है उस पर वाइट वाइट मोतियों का वर्क कर दिया है। देख सकते हैं आप, कहीं कहीं पे मोतियाँ यहाँ लगी हुई हैं। तो यहाँ पे मैंने मोतियों का काम कर लिया है। और सबसे बड़ी चीज़ इसमें लेस का काम हुआ है। जो हमारा लेस मैंने कमर पे चोली के पास लगाई हुई है वो पूरी चोली पे राउंड एरिया पे लगाई हुई है। जैसे मैं आपको अभी फ्रंट पे दिखा रही हूँ, अभी मैं बैक पे भी आपको दिखाऊंगी। और मैंने क्या किया, फ्रंट पे पूरी लेंथ स्ट्रेट लाइन पे पूरी लेस का यूज़ किया है। जो हमारा ये लेस है वो स्टोन और जरी पे बना हुआ है और कुछ मोतियों पे भी बना हुआ है। जैसे मैंने ऊपर चोली में छोटी छोटी मोतियाँ लगाई है, वैसे इसमें भी, इस लेस में भी यूज़ हुई है। और जो ये मेरा गाउन है वो पाँच मीटर में बन के रेडी हुआ है। और ये जो हमारा गाउन है वो कली वाला गाउन है। मैंने अलग अलग कली कट करके फिर उसको ज्वाइन करके मैंने बनाया है। तो आ, इस गाउन की भी वीडियो अगर ट्यूटोरियल चाहिए तो आपको मिल जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये देखिए, मैं आपको कली दिखा देती हूँ क्लोज़ करके। तो ये देखिए हमारी कली वाली फ़्रॉक है। और मैं अब इसके बॉटम पे दिखा देती हूँ कि मैंने बॉटम पे क्या वर्क किया है। बॉटम पे मैंने लेस का यूज़ किया है और जो ऊपर चोली में सिल्क जरी का यूज़ किया है वही मैंने नीचे बॉटम पे पूरे राउंड एरिया पे लगा दिया है। गाइज़ मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि इसमें कोई भी कैन नहीं लगा हुआ है, फिर भी आप देख सकते हैं इसकी जो घेर है वो काफ़ी अच्छा आया हुआ है। मैं आपको इसका पूरा राउंड एरिया का घेर दिखाती हूँ। ये देखिए जो हमारा घेर है वो काफ़ी अच्छा आया है, फुल घेर है इसकी। पाँच मीटर में घेर तो अच्छी आ जाती है। और जो मैं ऐसी कॉम्बिनेशन में अंदर कपड़े लगाई हुई हूँ वो सिल्क पे है। और क्योंकि सिल्क पे इसलिए लगा है क्योंकि हमारी शाइनिंग है। अभी हम कॉटन अंदर लगाते हैं तो हमारे नेट पे बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिखता, इसलिए हमने यहाँ पे सिल्क के कपड़े का यूज़ किया है अस्तर के लिए। तो गाइस इसमें आप कैन भी लगा सकते हो, कैन लगाने पे भी और ज़्यादा गाउन अच्छी लगती है। तो ये देखिए जो हमारे गाउन का लुक है फ्रंट का, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है।
ये देखिए, मैं पूरा आपको दिखा रही हूँ। और मैंने क्या किया है, आर्म होल पे जैसे आप रेडीमेड में देखते हो ना कि आर्म होल पे लगा होता है गोल्डन कलर के, या फिर जिस कलर का कॉम्बिनेशन होता है उस कलर का आर्म होल पे लेसेस वगैरह लगी हुई होती है रेडीमेड जैसी। तो वैसे मैंने यहाँ पे लगा के स्लीव्स लगाई है। और स्लीव्स पे मैंने क्या किया है, स्लीव्स का यूज़ किया है जो मैंने नीचे आप देख सकते हैं बॉटम पे लगाया है। मैंने बहुत ज़्यादा लेयर लेसेस की नहीं लगाई है, कहीं पे भी एक ही लेयर लगाई है और मैंने स्लीव्स पे भी एक ही लेयर लगाई है। अब मैं आपको बैक का दिखाती हूँ। इसमें बैक में कुछ भी नहीं है, बिल्कुल ही सिंपल है जैसे फ्रंट है, बस बैक में मैंने राउंड एरिया में लेसेस का वर्क है और यहाँ पे जरी नेट अंदर जो लगा हुआ है जरी सिल्क वो मैंने लगाया है और बाकी कोई भी डेकोरेशन नहीं किया। इसमें लेसेस वगैरह भी आप देख सकते हैं राउंड एरिया में लगी हुई है। वैसे ही बॉटम पे भी मैंने लगाया है। तो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा और ऐसे ही अगर आपको वीडियो चाहिए तो ये भी ज़रूर बताइएगा। मैं फिर से ऐसे वीडियो लाऊंगी और इसका मैं रीयूज़ दिखाऊंगी क्योंकि अब मैं ये कपड़े बिल्कुल नहीं पहनती हूँ, तो मैं इसका रीयूज़ आपको दिखाने वाली हूँ और इसको आप फिर से एक बार नए लुक में पहन सकते हो। तो गाइज़ आज की वीडियो यहीं तक, अब मिलती हूँ।